AVINASH INSTITUTE OF EDUCATION में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Avinash Mishra. आज के इस वीडियो में हम लोग छंद के प्रकार के बारे में गहराई से अध्ययन करेंगे। तो आइए लेक्चर शुरू करते हैं और समझते हैं छंद के प्रकार। आप जब नोट्स बनाओगे तो कैसे लिखोगे? आप हेडिंग डालोगे छंद के प्रकार और लिखोगे छंद चार प्रकार के होते हैं। कैसे लिखोगे? छंद चार प्रकार के होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से छंद दो प्रकार के होते हैं। पहला वर्णिक छंद और दूसरा जो है मात्रिक छंद। अब ध्यान दो, वर्णिक छंद किसे कहते हैं? जिन छंदों की रचना वर्णों की गणना के आधार पर की जाती है उसे वर्णिक छंद कहते हैं। तो वर्णिक छंद किसे कहते हैं? जिन छंदों की रचना किसके आधार पर की जाएगी? वर्णों की गणना के आधार पर की जाएगी, यानी वर्ण गिना जाएगा, कितने वर्ण हैं उसके गणना के आधार पर की जाएगी, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? वर्णिक छंद कहेंगे। वर्ण का मतलब होता है अक्षर। जैसे यहाँ पे लिखा है आधार, आधार में कितने अक्षर हैं? तीन अक्षर, एक दो तीन। जब वर्णों की गणना के आधार पर छंद की रचना की जाती है तो उसे हम लोग वर्णिक छंद कहते हैं। मात्रिक छंद क्या है? ध्यान दो, जिन छंदों की रचना जो है मात्राओं की गणना के आधार पर, यहाँ पे किसको ध्यान दिया जाएगा? मात्राओं को ध्यान दिया जाएगा। मात्राओं की गणना के आधार पर की जाती है तो उसे क्या कहते हैं? मात्रिक छंद। जब मात्राओं को गिन के छंद की रचना की जाएगी तो उसे क्या कहेंगे? मात्रिक छंद कहेंगे। तो छंद जो है मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, पहला जो है वर्णिक छंद और दूसरा जो है मात्रिक छंद। जैसे आधार में तीन अक्षर हैं यानी तीन वर्ण हो गए। याद रखना छंद में अक्षर को ही वर्ण कहते हैं। समझ में आ गए? तो यहाँ पे कितने अक्षर हैं आधार में? एक दो तीन। लेकिन मात्रा की बात किया जाए तो दो मात्रा, दो मात्रा, एक मात्रा, यानी कुल कितनी मात्राएं हैं? पांच मात्राएं हैं। यानी जब मात्राओं को गिन के छंद की रचना की जाएगी तो मात्रिक छंद, जब अक्षरों को गिन के किया जाएगा यानी वर्णों को गिन के किया जाएगा तो वर्णिक छंद हो जाएगा। तो छंद में मात्रा कैसे गिना जाता है, प्लेलिस्ट में जाके मेरा पहला वीडियो देख लो, आपको समझ में आ जाएगा। तो ध्यान दो, मात्रिक छंद के भी तीन प्रकार के होते हैं, सममात्रिक छंद, अर्ध सममात्रिक छंद और विषम छंद। तो आइए देखते हैं सममात्रिक छंद किसे कहते हैं। जब छंद में सभी चरणों की मात्राएं जो हैं एक समान होती हैं तो उसे क्या कहते हैं? सममात्रिक छंद। सममात्रिक छंद किसे कहते हैं? मान लेते हैं कोई छंद है, उसमें चार चरण है और सभी चरणों की मात्राएं अगर बराबर होती हैं तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? उसे सममात्रिक छंद कहेंगे। उदाहरण के लिए जैसे मान लेते हैं कोई छंद है, उसमें चार चरण है और चारों चरण की मात्राएं चौबीस चौबीस अगर होती हैं तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? उसे हम लोग कहेंगे सममात्रिक छंद। क्लियर, क्लियर हुआ? आगे देखो, अर्ध सममात्रिक छंद, इसे, इसमें क्या होता है ध्यान दो, इस छंद में पहला और तीसरा चरण जो है एक समान होता है, दूसरा और चौथा चरण जो है उसकी जो मात्राएं होती हैं उनसे अलग होती हैं, लेकिन आपस में एक जैसे होते हैं। मतलब क्या रहेगा? आधा चरण एक समान रहेगा, आधा चरण एक समान। जैसे यहां पे समझो, पहला और पहला और तीसरा चरण जो रहेगा वो एक समान रहेगा, दूसरा और चौथा जो रहेगा एक समान रहेगा। मान लेते हैं पहले और तीसरे चरण में जो है यहाँ पे हो जाती हैं ग्यारह ग्यारह मात्राएं और दूसरे और चौथे चरण में जो है सात सात मात्राएं हो जाती हैं, तो इसे क्या बोलेंगे? अर्धसम मात्रिक छंद, यानी दो चरण की मात्राएं अलग हैं और दो चरण की मात्राएं अलग हैं, इसीलिए उसे हम क्या कहते हैं? अर्धसम मात्रिक छंद कहते हैं। यानी आधे चरण की जो मात्राएं हैं वो एक समान होती हैं, आधे चरण मतलब पहले और तीसरे की, और दूसरे और चौथे की एक समान होती हैं, लेकिन एक दोनों से अलग अलग हैं। इसमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं और इसमें सात सात मात्राएं, इसलिए क्या है? अर्धसम मात्रिक छंद है। उसके बाद आता है विषम मात्रिक छंद। विषम मात्रिक छंद क्या होता है? ध्यान दो, वे छंद जिसमें दो से अधिक चरण समान ना हो, यानी वे छंद जिसमें दो से अधिक चरण जो हैं समान ना हो, तो उसे हम लोग विषम मात्रिक छंद कहते हैं। ये इसका प्रचलन बहुत कम है। इसका उदाहरण है छप्पय, यानी इसमें क्या होता है, दो अलग-अलग छंद मिलकर एक बनते हैं, इसीलिए इस प्रकार का जो छंद है विषम छंद है वो बहुत ही कम प्रचलित है। तो याद रखना, जिसके दो चरण से ज्यादा अगर चरण है, दो चरण एक समान ना हो, तो उसे हम क्या कहेंगे? विषम मात्रिक छंद कहेंगे। मुझे यकीन है कि आपको छंद अच्छे से समझ में आ गया रहेगा। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, नोट्स बना लो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।